हेलो एवरीवन, मैं राजेंद्र सभी का स्वागत करता हूं कलाम सिविल सर्विस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज सीईटी का जो दूसरी पारी में एग्जाम हुआ है उसकी अपने सबसे पहले answer key लेकर आए हैं। देखिएगा, अपने प्रश्नों का मिलान कर लीजिएगा। जो भी साथी हमारे साथ पहली बार चैनल से जुड़ा है वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन उत्तर। पहले अपने Hindi क्वेश्चन हल करेंगे। देखिएगा एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, असंगत विकल्प का आपको चयन करना है यहाँ पे, तो असंगत विकल्प हो जाएगा आपका एक सौ इकतीस का बी नंबर राइट आंसर होगा दोस्तों। वह बार बार चीखता है, कालवाचक क्रिया विशेषण आपका राइट आंसर होगा। दूसरा देखिएगा एक सौ बत्तीस नंबर है, शुद्ध शब्दों का युगम कौन सा है, आपको पहचान करना है। जो शुद्ध शब्दों का युगम है इनमें से कौन सा है। एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, उसका राइट आंसर होगा दोस्तों मिष्टान एवं मैथिली शरण आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों कौन कौन से क्वेश्चन आपके हैं। एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, हाँ जी, अशुद्ध वाक्य का चयन करना आपको, अशुद्ध वाक्य इनमें से कौन सा है, तो राइट आंसर होगा दोस्तों सी नंबर। इस समय मेरी आयु चालीस वर्ष है, ये है आपका अशुद्ध वाक्य। अब एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखेगा, जिसका पालन दूसरे ने किया हो उक्त वाक्यांश के लिए उचित एक शब्द का चुनाव करना। दोस्तों एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन के अंदर तो राइट आंसर होगा पर भरत आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, कौन शब्द कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है दोस्तों, जो कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है वो पहचान करना है, तो आपका हो जाएगा आत्ममगन हो जाएगा दोस्तों। कौन सा आंसर हो जाएगा? आत्ममगन आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा मित्रों, बहुत ही शानदार क्वेश्चन आए हैं आपके Hindi के अंदर। तो एक सौ छत्तीस नंबर असंगत विकल्प की पहचान करनी है एक सौ छत्तीस का राइट आंसर होगा दोस्तों डी नंबर, ब ओष्ठ्य घोष अल्प प्राण आपका राइट आंसर होगा। देखिएगा गुल्लर का फूल होना मुहावरे का अर्थ दोस्तों होता है न दिखाई पड़ना। दोस्तों क्या होता है? न दिखाई पड़ना। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, किस विकल्प ने निजवाचक सर्वनाम का प्रयोग नहीं हुआ है? निजवाचक सर्वनाम का प्रयोग नहीं हुआ है वो पहचान करना एक सौ अड़तीस के अंदर। तो देखते हैं क्या राइट आंसर होगा मित्रों, आपका राइट आंसर होगा बी, आप कहेंगे तो मैं ही बैठूंगा, ये आपका राइट आंसर होगा मित्रों। आगे बढ़ रहे हैं एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने। हाँ जी, किसी के कथन को उद्धत करते समय किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दोस्तों अवतरण चिन्ह है दोस्तों, अवतरण चिन्ह आपका राइट आंसर होगा एक सौ उनतालीस के अंदर। देखिएगा एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन है, संधि विषय संगत विकल्प का चयन कीजिएगा एक सौ चालीस के अंदर, तो आपका राइट आंसर होगा दोस्तों मातृ प्लस उपदेश, मातृ उपदेश आपका राइट आंसर हो जाए दोस्त हो जाएगा। अभी अपन क्वेश्चन हल करेंगे, जीके के क्वेश्चन हल करेंगे मित्रों। सबसे पहले क्वेश्चन तरफ बढ़ रहे हैं, देखिएगा पहला क्वेश्चन मित्रों आपके सामने है स्क्रीन के ऊपर। हाँ जी, देखिए क्या आंसर रहेगा आपका। जीके के क्वेश्चन है मित्रों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हैं। देखिएगा अपने शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से मित्रों। अल्फी सोल्स मर्दा पाई जाती है, तो अल्फी सोल्स मर्दा मित्रों कहाँ पाई जाती है? कोटा बारा बूंदी पाई जाती है दोस्तों। कहाँ पाई जाती है? कोटा बारा बूंदी में ये मर्दा पाई जाती है दोस्तों। यदि वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दो नंबर है, मेवात क्षेत्र के अलवर जिले में जन्म लेने वाले प्रसिद्ध संत कौन से थे दोस्तों? तो मेवात क्षेत्र में पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा लालदास होगा मित्रों। क्या होगा?
लालदास आपका राइट आंसर हो जाएगा। दो नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो रहा है दोस्तों, लालदास आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ रहे मित्रों, देखिएगा आगे तीन नंबर क्वेश्चन है मित्रों आपका, हाँ जी पंद्रहवें, हाँ जी पंद्रहवें वित्त आयोग ने सिफारिश की है कि राज्यों के वर्टिकल हिस्सेदारी दोस्तों तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, हाँ जी 2021 22 2025 26 तक 41% रखी जाए दोस्तों। तीन नंबर का एक नंबर आंसर हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आज। कवि एवं चित्रकार नागरीदास के रूप में कौन प्रसिद्ध है? कौन प्रसिद्ध था दोस्तों? हाँ जी चार नंबर का आंसर होगा आपका राजा सावंत सिंह दोस्तों। कौन होगा राइट, राइट आंसर कौन सा होगा? राजा सावंत सिंह आपका राइट आंसर होगा। पांच नंबर है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो पांच नंबर क्वेश्चन को दोस्तों अंत में देखते हैं। छठा नंबर देखेगा, सन 1907 में चूरू में स्वामी गोपाल दास ने किस सभा की स्थापना करी थी? तो छठे नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों आपका होगा सर्वहितकारिणी सभा दोस्तों। छठे का नंबर क्या होगा? हाँ जी सर्वहितकारिणी आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों। डी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, सात नंबर है, बूंदी रियासत के अंतिम आधिकारिक शासक कौन थे? तो बूंदी शासक के जो अंतिम अधिकारी थे वो थे आपके महाराव राज बहादुर सिंह थे दोस्तों। कौन थे? महाराव राज बहादुर सिंह आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ रहे मित्रों, देखेगा आठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने। आठ नंबर है, सुमेलित कीजिएगा, हस्तशिल्प उत्पाद दे रखे हैं, उनके स्थान दे रखे हैं। तो मित्रों देखिएगा इसका राइट आंसर होगा मित्रों दो नंबर, बी नंबर आपका राइट आंसर होगा। बादला दोस्तों तीन से मिलान हो रहा है, हाँ जी, और नर्मदा का चार से हो जाएगा मित्रों, और पाव रजाई का आपका जयपुर से हो जाएगा, और खेसला लेटा दोस्तों। तो इसका मतलब हमारा बी नंबर क्या हो रहा है, राइट आंसर हो रहा है। आगे देखिएगा मित्रों नौ नंबर क्वेश्चन है, कौन सा अनुच्छेद नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता को उपबंध करता है? नौ नंबर क्वेश्चन है, उसका राइट आंसर होगा डी नंबर, अनुच्छेद 44 हो जाएगा आपका। दस नंबर क्वेश्चन अपन दोस्तों अंत में देखेंगे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन पहले अपन हल कर लेते हैं। निम्नलिखित में से किस जिले में अधिकतम आरक्षित वन क्षेत्र है? अधिकतम आरक्षित वन क्षेत्र कहाँ है मित्रों? हाँ जी राइट आंसर होगा उदयपुर दोस्तों। अधिकतम आरक्षित जो वन क्षेत्र है वो हमारे उदयपुर के अंदर है। आगे देखिएगा बारह नंबर क्वेश्चन है, सीताराम लालस का संबंध रहा है। सीताराम लालस का संबंध दोस्तों किससे रहा है? हाँ जी राजस्थानी शब्दकोश से रहा है मित्रों। किससे रहा है? राजस्थानी शब्दकोश से रहा है। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किस कला से है? कृपाल सिंह शेखावत का, तो राजस्थान आपका राइट आंसर होगा ब्लू पोट्री दोस्तों। क्या होगा? Blue pottery. Jaisalmer के भाटी राजवंश की कुलदेवी कौन है मित्रों? सिंपल क्वेश्चन है, चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका स्वांग्य माता दोस्तों। क्या होगा? स्वांग्य माता आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों। यदि अभी तक किसी साथी ने वीडियो लाइक नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, तो मित्रों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ जी आपको पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, कथनों को ध्यान से पढ़िएगा मित्रों, कथनों का पढ़ने के उपरांत इसका आंसर देना है। तो राइट देखेगा दोस्तों, राइट जो आंसर होगा आपका राजस्थान का महाधिवक्ता कार्यालय राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार राजस्थान राज्य के कठिन प्रकाशित में आया दोस्तों। इसका जो राइट आंसर होगा आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन का, वो राइट आंसर होगा दोस्तों डी नंबर होगा, एक व दो कथन दोनों सही है दोस्तों, ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, हाँ जी, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध वर्ष सही सुमेलित नहीं है? जो सही सुमेलित नहीं है वो पहचान करनी है, तो आपका राइट आंसर होगा दोस्तों सामेल का युद्ध। आपका बी नंबर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा जो आपका सुमेलित नहीं है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, अठारह उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं पहले। हरिदेव जोशी पत्रकारिता एवं जनसंचार, हरिदेव जोशी पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों ये बताना है। तो उन्नीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका एक नंबर जयपुर दोस्तों आपका राइट आंसर होगा। राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना किसने करी थी? राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना करी थी महाराजा राम सिंह सेकंड ने करी थी मित्रों। किसने करी थी? महाराजा राम सिंह सेकंड ने इसकी स्थापना करी थी मित्रों। आगे बढ़ रहे हैं, देखिएगा, हाँ जी, बाईस नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ठाकुर कुशाल सिंह ने किस जग, जगह विद्रोहियों का नेतृत्व किया दोस्तों? बाईस नंबर क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा आपका आहुआ, आहुआ होगा दोस्तों। तेईस नंबर क्वेश्चन है, देखेगा प्लेनेट डी की यात्रा सूची द सोलह most romantic cities on earth में राजस्थान के शहर को दो हज़ार बाईस में शामिल किया गया है, तो राइट आंसर होगा उदयपुर को शामिल किया गया मित्रों। आगे देखिएगा अर्ली चौहान डायनेस्टीज के लेखक कौन है? बहुत अच्छी पुस्तक है दोस्तों, तो दशरथ शर्मा इसके राइट आंसर होंगे दोस्तों। कौन है? दशरथ शर्मा आपके राइट आंसर हो जाएंगे। आगे देखिएगा पच्चीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, धुमिल तेंदुआ राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से किस राज्य में स्थित है? धुमिल ये हो जाएगा आपका त्रिपुरा में। कहाँ स्थित है दोस्तों? त्रिपुरा में ये स्थित है। आगे देखिएगा मित्रों अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान की वह परंपरा जिसे दुल्हे की बारात के घर, घर से चले जाने के बाद घर की स्त्रियों द्वारा लोक नाट्य किया जाता है, क्या कहलाता है? अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा टूटिया दोस्तों। क्या कहलाता है? टूटिया कहलाता है। आगे देखिएगा मित्रों, बहुत ही शानदार क्वेश्चन आए हैं आज के। निम्नलिखित में से कौन से बालू का स्तूप प्रचलित पवन की दिशा के समांतर विकसित होते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा दोस्तों डी नंबर अनुप्रस्थ दोस्तों। क्या होगा राइट आंसर? अनुप्रस्थ आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखेगा मित्रों बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आज के। हाँ जी, बत्तीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, फतुहात आलमगिरी के लेखक कौन है? तो फतुहात आलमगिरी के जो लेखक है मित्रों वो कौन हो जाएंगे? बत्तीस नंबर, हाँ जी औरंगजेब हो जाएंगे मित्रों। कौन हो जाएंगे? औरंगजेब हो जाएंगे। राजस्थान का एकमात्र स्थलीय उल्कापिंड प्र-, प्रहार कैंटर स्थित है दोस्तों। तैंतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा रामगढ़ बारह के अंदर स्थित है। कहाँ है? रामगढ़ बारह के अंदर स्थित है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, राजस्थान जन आधार प्राधिकरण अधिनियम दो हज़ार बीस प्रभावी हुआ है? प्रभावी कब हुआ है ये पूछा जा रहा है आपसे, तो आपका राइट आंसर होगा 18 दिसंबर 2019 को यह प्रारंभ होता है। निम्न में से कौन सा फसल उत्पादक राज्य सही सुमेलित नहीं है? जो सही सुमेलित नहीं है ना आपको वो पहचान करना है। तो आपका राइट आंसर होगा चाय। चाय गुजरात में है क्या मित्रों? चाय नहीं, चाय असम के अंदर है मित्रों, है ना। तो आगे बढ़ रहे हैं, 36 नंबर क्वेश्चन तरफ देखिएगा मित्रों, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो आपका राइट आंसर होगा बी, जोरावर सिंह बरेली जेल दोस्तों। तो आपका ये राइट आंसर बी हो जाएगा आपका। आगे देखिएगा मित्रों 37 नंबर क्वेश्चन तरफ देखिएगा, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में अनुसूचित जनजाति का जिले की कुल जनसंख्या प्रतिशत सबसे कम पाया गया है दोस्तों? सबसे प्रतिशत कम कहाँ पाया गया है? सैंतीस नंबर क्वेश्चन में बताइएगा। हाँ जी, राइट आंसर होगा बीकानेर और नागौर आपका राइट आंसर होगा, बीकानेर और नागौर आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान की निम्नलिखित पर्वत चोटियों को ऊंचाई के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना दोस्तों, सबसे ऊंची और फिर सबसे डाउन की तरफ चलनी है। तो 38 नंबर क्वेश्चन है मित्रों, क्या राइट आंसर होने वाला है? तो डी नंबर आपका राइट आंसर होगा, जरग्गा, रघुनाथगढ़, सज्जनगढ़ और लीलागढ़ दोस्तों अंतिम आ जाएगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी नंबर। आगे देखिएगा मित्रों उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, किस वर्ष में राजस्थान की पहली हस्तशिल्प नीति जारी करी थी? हस्तशिल्प नीति जारी करी थी ये पूछा गया आपसे, तो राइट आंसर होगा 2022, 2022 आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों। आगे बढ़ रहे हैं, 41 नंबर क्वेश्चन है मित्रों, देखिएगा 41 नंबर क्वेश्चन क्या दे रखा है, निम्नलिखित सुमेलित की तथा नीचे दिए कूट को सही उत्तर का चयन करने उद्योग दे रखे हैं, यहाँ पर के स्थान दे रखे हैं दोस्तों। तो आप देखिएगा मिलान करने चलते हैं दोस्तों 41 के, तो क्या मिलान होगा दोस्तों? हाँ जी, राजस्थान स्टेट केमिकल वृक्ष है दोस्तों, ये है आपका डीडवाना में। कहाँ पे है ये? डीडवाना में हो जाएगी। और हाईटेक ग्लास फैक्ट्री आपकी धौलपुर के अंदर है दोस्तों, कहाँ पर है? धौलपुर के अंदर है, ध्यान रखिएगा। और मेवाड़ शुगर मिल कहाँ पे है मित्रों? मेवाड़ जो शुगर मिल है वो आपके है भोपालपुर के अंदर है दोस्तों। कहाँ है? भोपाल सागर के अंदर, आपके सामने लिख रहा हूं मैं। और जेके सीमेंट वृक्ष है निम्बा हेड़ा के अंदर दोस्तों, कहाँ है? निम्बा हेड़ा के अंदर। जैसे ये लिखे हुए 1 2 3 4 आपके राइट आंसर होगा। डी नंबर हमारा क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा मित्रों। आगे बढ़ रहे हैं, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। आगे 42 नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिएगा मित्रों, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आए आज के एग्जाम के अंदर। आप देखिएगा कितना आपका स्कोर रहता है और अंत में मुझे बताइएगा कि कितना आपका स्कोर रहा दोस्तों। 42 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, हाँ जी, क्या क्वेश्चन कहता है मित्रों? 42 नंबर क्वेश्चन आपका बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, 42 नंबर क्वेश्चन। हाँ, केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने किस शहर में जुलाई 2022 को पांचवें ग्लोबल फिल्म टूरिज्म कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया है? 42 नंबर क्वेश्चन का मित्रों राइट आंसर होगा आपका सी नंबर, बम्बई आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा 43 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा लिफ्ट नहर दोस्तों इधर लाभान्वित जिले दे रखे सुमेलित नहीं है, जो नहीं है वो पूछा जा रहा है। तो 43 का आपका राइट आंसर होगा कुंभाराम आर्य, जैसलमेर और बाड़मेर दोस्तों ये आपका सुमेलित नहीं है।
ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं, 44 नंबर क्वेश्चन है। हाँ जी, राजस्थान सरकार ने विधायक क्षेत्रीय विकास योजना में 2021-22 के लिए विधायन नीति बढ़ाकर कर दी गई है दोस्तों। कितने रुपए कर दी गई है? 44 के अंदर एक न-, कर दिए दोस्तों। कितना? 5 करोड़ रुपए कर दिए दोस्तों। कितने कर दिए हैं? 5 करोड़ रुपए कर दी है। मारवाड़ के किस शासक ने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं करी है? तो मारवाड़ का एक ही शासक था रामचंद्र सेन, इसने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं करी है। आगे बढ़ रहे हैं, 46 नंबर क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य है और इनका जिला, जिला जो है सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित नहीं है वही पहचान करनी है हमें। तो सबसे पहला हो जाएगा केसरबाग दोस्तों, उदयपुर हो जाएगा आपका। निम्न में से पीली क्रांति किससे संबंधित नहीं है? पीली क्रांति बतानी है जो किससे संबंधित नहीं है, तो राइट आंसर होगा चना दोस्तों। क्या होगा? चना आपका राइट आंसर हो जाएगा। 48 नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, कैपिटल एनिमल स्पॉन्सरशिप स्कीम का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों ये करंट जी के क्वेश्चन अपने अंत में हल करते हैं थोड़ा सा। हाँ जी, देखिएगा 49 नंबर क्वेश्चन है मित्रों। लो-, हाँ जी, 49 नंबर क्वेश्चन है, लोक कथा देवनारायण जी की फड़ के गायन में कौन सा वाद्य यंत्र प्रयोग में लाया जाता है? तो कौन सा लाया जाता है दोस्तों? जंतर है आपका राइट आंसर हो जाएगा। 50 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में किस पुरातात्विक स्थल से यूनानी शासक मिनांडर की मुद्राएं प्राप्त हुई है? मिनांडर की मुद्राएं किससे प्राप्त हुई है ये पूछा गया आपका, तो बैराठ आपका राइट आंसर होगा मित्रों। क्या होगा? बैराठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं मित्रों, बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपके सामने है। आगे देखिएगा 54 नंबर क्वेश्चन है मित्रों। हाँ जी, वर्तमान में राजस्थान उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तो रा-, राइट आंसर होगा 54 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मित्रों। हाँ जी, 50 आपका राइट आंसर होगा मित्रों। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में तैंतीस, तेईस सौ करोड़ रुपए की 119 किलोमीटर की राष्ट्र, 6 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का उद्घाटन और शिलान्यास किया है? तो 55 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा एमपी के अंदर दोस्तों। क्या होगा? एमपी आपका राइट आंसर होगा। 56 नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, भारत में पहली बार संपत्ति कर, अ, कब पेश किया गया था दोस्तों? संपत्ति कर कब पेश किया गया था भारत में सबसे पहली बार? तो राइट आंसर होगा 1976 के अंदर दोस्तों। कब होगा? 1976 आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा मित्रों, हाँ जी, आगे 57 नंबर क्वेश्चन है आपका। तो 57 नंबर क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों, क्या है? गदर जर्नल का पहला अंक किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? गदर जर्नल का पहला अंक किस भाषा में प्रकाशित हुआ है? 57 नंबर क्वेश्चन है। तो आपका राइट आंसर होगा दोस्तों 1 नंबर, उर्दू में प्रकाशित हुआ था दोस्तों। किस में प्रकाशित हुआ था? उर्दू में प्रकाशित हुआ था। 60 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से किसके प्रयासों से एज ऑफ कंसेप्ट बिल 1891 पारित हुआ? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 60 नंबर का सी नंबर आपका राइट आंसर होगा, बी एम मालाबारी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? B M Malabari. 61 number question देखेगा मित्रों, हाँ जी, बेंगती गांव फलोदी में किस लोक देवता का मुख्य मंदिर स्थित है? तो राइट आंसर होगा हड़बूजी दोस्तों। क्या होगा? हड़बूजी आपका राइट आंसर हो जाएगा। 63 नंबर क्वेश्चन देखेगा मित्रों, हाँ जी, मध्य प्रदेश के बालाघाट, छिंदवाड़ा और झाबुआ जिले निम्नलिखित में से किस खनिज के उत्पादन हेतु जाने जाते हैं? तो तिरसठ नंबर क्वेश्चन है मित्रों, इसका राइट आंसर होगा हाँ जी सी नंबर मैग्नीज के लिए जाने जाते हैं दोस्तों। तो सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। चौंसठ नंबर देखेगा काला गुमान और तीखी क्षेत्र दोस्तों, ये सुबह वाली पारी में आया था काला गुमान और तीखी क्षेत्र दोस्तों किस डॉट डॉट के लिए जाने जाते हैं? चौंसठ नंबर क्वेश्चन है मित्रों, हाँ जी पन्ना के लिए जाने जाते हैं। आगे देखिएगा ये आ गया ना दोस्तों, हमने जो करवाया था कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार जालोर, सीकर, नागौर और झुंझुनू निम्नलिखित में से किस जलवायु प्रदेश में आते हैं? तो पैंसठ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दोस्तों बी एस एच डब्ल्यू हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है सब, बी एस एच डब्ल्यू आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं मित्रों, छियासठ नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। हाँ जी, अटल सेवा केंद्र को नया नाम क्या दिया गया? अटल सेवा केंद्र का जो नया नाम है मित्रों क्या दिया गया है? तो राइट आंसर होगा राजीव गांधी सेवा केंद्र दोस्तों। क्या होगा? राजीव गांधी सेवा केंद्र आपका राइट आंसर हो जाएगा। मित्रों आगे बढ़ रहे हैं, 67 नंबर क्वेश्चन देखेगा आपके सामने स्क्रीन के ऊपर। हाँ जी, क्या राइट आंसर होगा 67 का? तो देखिएगा सबसे पहले बात करते हैं गोविंद की, तो गोविंद का दोस्तों द्वार दीपिका हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? गोविंद का द्वार दीपिका हो जाएगा। हाँ जी, आगे देखेगा नाथा दोस्तों, ये हो जाएगा वास्तु मंजरी, और मंडन का दोस्तों हो जाएगा आपका हाँ जी देवमूर्ति प्रकरण हो जाएगा। कुंभा का दोस्तों हो जाएगा संगीत राज हो जाएगा। तो देखिएगा दो तीन एक चार हो जाएगा, दो तीन एक चार सी नंबर आंसर आपका राइट हो जाएगा 67 का। आगे बढ़ रहे देखिएगा 68 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंचाई परियोजना जो जिला उनका सुमेलित नहीं है? तो आपका 68 का जो राइट आंसर होगा दोस्तों मानसी वाकल डूंगरपुर दोस्तों, ये आपका क्या है, सही सुमेलित नहीं है। कैलाश श्रृंखला किस हिस्सा है दोस्तों, कैलाश कैलाश श्रृंखला किसका हिस्सा है? तो 69 नंबर हो जाएगा ट्रांस हिमालय का दोस्तों। किसका हिस्सा है? ट्रांस हिमालय का। देखेगा मित्रों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो आप कर दीजिएगा मित्रों। आगे बढ़ रहे हैं, बहुत ही देखिएगा 70 नंबर क्वेश्चन तरफ बढ़ रहे हैं मित्रों। हाँ जी, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिएगा मित्रों। हाँ जी, दोहंद येलो किस फसल की उन्नत किस्म है? तो आपको बतानी है दोहंद और ये येलो फसल किसके लिए है दोस्तों? ये हो जाएगा चना के ही दोस्तों, चना की हो जाएगी ये। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, गेहूं एवं दलहन पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन राजस्थान में किस वर्ष प्रारंभ करा गया था दोस्तों? तो आप बताइएगा दोस्तों कब प्रारंभ करा गया था दोस्तों। अंतिम में बात करेंगे ऐसे क्वेश्चनों की जो थोड़े से डाउटफुल है मित्रों। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने। हाँ जी, चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर प्रथम बार पाडन पोल के पास बने चबूतरे पर निम्न में से किसका स्मारक बना हुआ है? किसका स्मारक बना हुआ है मित्रों, ये बताना है किसका स्मारक बना हुआ है। तो राइट आंसर दोस्तों होगा आपका हाँ जी रावत बाघ सिंह का बना हुआ है। किसका बना हुआ है? रावत बाघ सिंह, बाघ सिंह का बना हुआ है। किस वर्ष अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ था? अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में मिलन हुआ था अठारह सौ छप्पन के अंदर दोस्तों। कब हुआ था? अठारह सौ छप्पन के अंदर। सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिएगा मित्रों। हाँ जी, खेड़ा खेड़ा किसान आंदोलन किन नेताओं के नेतृत्व में हुआ था दोस्तों? खेड़ा किसान आंदोलन बताना आपको 76 नंबर क्वेश्चन का, तो राइट आंसर होगा गांधी जी और वल्लभ भाई पटेल दोस्तों। क्या होगा? गांधी जी और वल्लभ भाई पटेल आपका राइट आंसर होगा। 77 नंबर राजस्थान छठे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? 76 सेवन का 77 का बताना दोस्तों, राजस्थान छठे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा दोस्तों डी नंबर प्रद्युमन सिंह है दोस्तों आपका राइट आंसर। आगे बढ़ रहे हैं मित्रों, 79 नंबर क्वेश्चन देखेगा। हाँ जी, राजस्थान विधानसभा का सदस्य रहे बिना कोई व्यक्ति कितने महीने तक राजस्थान के मंत्री पद पर आसीन रह सकता है? तो 79 नंबर का क्वेश्चन होगा 6 महीने दोस्तों। कितने महीने? 6 महीने आपके राइट आंसर होंगे। आगे देखिएगा मित्रों, 80 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। हाँ जी, क्या राइट आंसर होगा अस्सी नंबर क्वेश्चन का? तो अस्सी नंबर क्वेश्चन है मित्रों, निम्नलिखित नदियों में से कौन अध्यारोपित नदी का उदाहरण है? अध्यारोपित नदी का जो उदाहरण है कौन सा है? तो राइट आंसर होगा घग्गर नदी दोस्तों। कौन सी होगी? घग्गर नदी। आपका देखेगा इक्यासी नंबर है, राजस्थान महिला परिषद की स्थापना उदयपुर में उन्नीस सौ सैंतालीस में किसके द्वारा हुई थी? तो मित्रों किसके द्वारा हुई थी ये? हाँ जी, राइट आंसर होगा शांता त्रिवेदी दोस्तों। क्या होगा राइट आंसर? शांता त्रिवेदी आपका राइट आंसर होगा। बयासी नंबर क्वेश्चन देखिएगा मित्रों, राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनने से पहले जस्टिस पंकज मिथल कहाँ के मुख्य न्यायाधीश थे? तो ये थे मित्रों किसके? जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के थे। किसके थे? जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के। निम्नलिखित में से कौन सा जिला राजस्थान का अधिकतम फल फेल्सपार उत्पादक है? तो 83 का जो राइट आंसर होगा दोस्तों सी अजमेर होगा राइट आंसर आपका। आगे देखिएगा 85 नंबर क्वेश्चन आपके सामने, जयदयाल सोनी और चेतराम संबंधित है। जयदयाल सोनी और चेतराम संबंधित हैं किससे है? हाँ जी, तुर्रा कलंगी ख्याल से दोस्तों। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तुर्रा कलंगी ख्याल आपका राइट आंसर हो जाएगा। 86 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, ब्रिटिश भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किए जाने के समय भारत का वायसराय कौन था? तो भारत का उस समय वायसराय था दोस्तों लॉर्ड हार्डिंग दोस्तों। कौन था? लॉर्ड हार्डिंग था उस समय वायसराय। आगे देखिएगा 88 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। हाँ जी, इजलास खास का गठन क्या दोस्तों? इजलास खास का जो गठन हुआ है ना 88 का, तो देखिएगा इसका राइट आंसर होगा हाँ जी सी नंबर महाराज महाराणा सज्जन सिंह आपका राइट आंसर होगा दोस्तों। क्या होगा? महाराणा सज्जन सिंह आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा मित्रों 90 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, जमनालाल बजाज ने स्थापना की थी। जमनालाल बजाज ने स्थापना करी थी किसकी? जयपुर प्रजामंडल की दोस्तों। किसकी करी थी? जयपुर प्रजामंडल आपका राइट आंसर होगा जमनालाल बजाज दोस्तों। 90 नंबर क्वेश्चन का। पिचानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, देखो दो, दोस्तों पचानवे नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन आते आज के एग्जाम के अंदर। गुरुद्वारा बुड्ढा जोड़ राजस्थान किस जिले में दोस्तों? सिंपल क्वेश्चन था, गंगानगर के अंदर है बुड्ढा जोड़, ठीक है, श्री गंगानगर आपका राइट आंसर होगा। आगे देखिएगा मित्रों, आग, आगे जो क्वेश्चन है 98 नंबर क्वेश्चन है आपके, 98 नंबर क्वेश्चन देखिएगा मित्रों।
हाँ जी, भारत का प्रधान देशांतर निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरता है? किस राज्य से नहीं गुजरता है? तो मित्रों कौन सा राज्य जहाँ से नहीं गुजरता? तमिलनाडु आपका राइट आंसर होगा दोस्तों। तमिलनाडु से ये नहीं गुजरता, ये भारत के पांच राज्यों से गुजरता है। जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में जनसंख्या दर की वृद्धि दर क्या थी? तो मित्रों 2011 के बतानी है, 10 के वृद्धि थी इक्कीस पॉइंट इकतीस प्रतिशत आपका राइट आंसर होगा। आगे देखिएगा मित्रों 100 नंबर क्वेश्चन है, देखिएगा अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों। इसके बाद में बाकी क्वेश्चनों की आंसर की लेकर आएंगे, आप मेरे साथ बने रहिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी झील व राज्य सुमेलित नहीं है? तो 100 नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर होगा बी नंबर पुलिकट कर्नाटक दोस्तों, ये आपका सुमेलित नहीं है। सभी का धन्यवाद, सभी को नमस्कार, thank you so much.